आप आईएएस के दैनिक हिंदी संपादकीय विश्लेषण में आपका हार्दिक स्वागत है। आज हम डिस्कस करने वाले हैं तीन आर्टिकल, जिसमें से पहला आर्टिकल ये जो एन के सिंह जी का आर्टिकल है, जो कि खेती से रिलेटेड, जैसे कुछ अपने कैसे किसानों की आय दोगुनी करने में कुछ कुछ क्या क्या भारत के सामने चुनौतियां हैं और उसके समानांतर जो भारत की कैसी योजनाएं मतलब कि चलाई जा रही हैं, जिसमें किस क्षेत्र पर भी कुछ ज़्यादा प्रयास करने की ज़रूरत है, है ना, सरकार को, तो उससे संबंधित ये आर्टिकल है, इसको हम डिस्कस करेंगे। अपना नेक्स्ट आर्टिकल होगा ये अपना जो है तो निर्यात और विदेशी बाज़ार से रिलेटेड है कि कैसे हमारे भारत मतलब कि जो हमारी आर्थिक मंदी की स्थिति भारत उससे गुजर रहा है, तो उसमें से आखिर क्या कुछ किए जाने की ज़रूरत है और निर्यात को कैसे बढ़ाने की ज़रूरत है, निर्यात में क्या क्या भारत की चुनौतियाँ हैं, तो उससे संबंधित ये आर्टिकल है टी एन नाइन जी का, तो इस आर्टिकल को थोड़ा सा डिस्कस किया जाएगा। और तीसरा आर्टिकल जो है तो ये अपनी अभी हाल ही में जो चौहत्तरवें यूएन असेंबली में मतलब कि जो वो होता हुआ था वार्षिक जो होता है असेंबली में अपने जो प्रधानमंत्री जी हैं, तो वहाँ पर उनके वही स्पीच के बारे में जो उन्होंने वैश्विक अवधारणा और भारत का व्यू विश्व स्तर पर रखा है, तो उसके बारे में ये आर्टिकल Editorial Discussion करता है, तो उसके थोड़ा सा इसमें देखेंगे। तो चलते हैं अपने पहले आर्टिकल पे। ये आर्टिकल अपना है कि विकास का संकट समझे फिर योजनाओं की आलोचना करें, ना। तो इस आर्टिकल में एक स्टार्टिंग में राइटर ने एक बहुत ही अच्छा कह सकते हैं कि छोटा सी छोटी सी स्टोरी उन्होंने शेयर की है कि जैसे जो कि रियलिटी रियल स्टोरी है कि जैसे उन्होंने बताया कि एक दुनिया के मशहूर अर्थशास्त्री जो नोबेल पुरस्कार विजेता मिल्टन फ्राइड 1972 में जब चीन की यात्रा पर गए और उन्होंने देखा कि जो सैकड़ों कई सारे जो श्रमिक थे तो वो फावड़ों से नहर को खोद रहे थे, है ना। तो उन्होंने जब पूछा उन लोगों से कि ये फावड़े से ज़मीन की खुदाई क्यों कर रहे हैं, जबकि ये काम तो जेसीबी वगैरह से कम खर्च पे और बहुत ही तीव्रता के साथ हो सकता है, आसानी से हो सकता है। तब चीनी अधिकारी ने वापस जवाब दिया उनको कि दरअसल यह जो है यह जो है तो सरकार के रोज़गार दिलाने के कार्यक्रम के तहत हो रहा है, यानी कि इसलिए ये काम किया जा रहा है कि ताकि लोगों को इस चीज़ पे इन्वॉल्व किया जा सके और ज़्यादा से ज़्यादा इससे रोज़गार क्रिएट हो सके, है ना। तो इस एक कार्यक्रम है तो उसके तहत ऐसा किया जा रहा है। तो इस पर जो है तो अर्थशास्त्री जो थे तो उनका बहुत ही अच्छा उन्होंने एक व्यंग्य भी कहा किया, एक सलाह उन्होंने दी कि तब तो फिर फावड़े की जगह पे चम्मच से खुदाई बेहतर होती होती तो ज़्यादा रोज़गार पैदा होते, मतलब कि चम्मच से तो खुदाई करते तो उससे ज़्यादा जो है तो रोज़गार और भी ज़्यादा क्रिएट होते। तो इसी संदर्भ में यहाँ पास है अपने जो है तो भारत की जो स्थितियों की इन्होंने इसकी स्टोरी के माध्यम से एक प्रकार से इसका व्यू रखा है। तो जैसे इसी बात को यहाँ पर जैसे शेयर कर, करते हुए राइटर बोलते हैं कि यहाँ पर कुछ जैसे अपनी जो सरकार की ये जो नई योजनाएं हैं या इनिशिएटिव गवर्नमेंट के द्वारा उठाए जा रहे हैं तो उसमें जैसे कि इसने काफ़ी कुछ ठीक ही एक सकारात्मक दिशा में मतलब कि सरकार योजनाओं का क्रियान्वयन कर रही है। जैसे कि भी जो हाल ही में मोदी जी ने जो सरकार का पशुपालन को वरीयता देने के लिए जो भी हाल ही में पहल की गई है, तो ये ज़्यादा मतलब कि वर्तमान समय की ज़रूरत भी है और इस दिशा में किए प्रयास बहुत ज़रूरी है कि किए भी जाएँ, है ना। क्योंकि जो देश का विकास जो है तो बिना कृषि को अंतर्राष्ट्रीय स्तर के बनाए तो मतलब कि संभव ही नहीं है, है ना। कि कृषि को हम डिनाई बिल्कुल भी नहीं कर सकते हैं, उसको हम जब तक कि एक प्रकार से अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर उसको हम एक समृद्ध और बहुत ही ज़्यादा इंफ्रास्ट्रक्चर ढंग से नहीं करेंगे तो एक बिल्कुल भी विकास देश का संभव नहीं है, है ना। और किसान जो है तो केवल अनाज पैदा करके जो है तो अलावकार खे अलाव अलावकर खेती ही करता रहेगा जब तक कि साथ में दुग्ध मत्स्य कुट कुक्कुट या व्यवसाय शुरू नहीं करता। यानी कि यहाँ पास ये बताया गया कि जो किसान है तो जो है तो आज हालांकि जो खेती पैदावार मतलब खेती करना है तो एक प्रकार से अलाव की ही स्थिति है कि वहाँ पास एक प्रकार से पेट भरने के लिए ही हो रहा है, उसमें से कोई ज़्यादा किसानों को, किसान आए दिन बदहाली से, है ना, आत्महत्या की घटना या विभिन्न प्रकार की समस्या देखने को मिलती रहती है, तंगी से गुजर रहे हैं किसान। तो उनकी जो स्थिति एक प्रकार से ज़्यादा वो मतलब कि ज़्यादा लाभकारी स्थिति में नहीं हो सकते हैं जब तक कि वो ये इसके साथ ही साथ दुग्ध या मत्स्य पालन, कुक्कुट या अन्य व्यवसायों में इन्वॉल्व नहीं होते हैं तो। और वैसे भी जो है तो देश की जो अड़सठ परसेंट आबादी है तो ग्रामीण है अपनी, है ना। और उसमें से भी लगभग जो फिफ्टी फाइव पर फिफ्टी फाइव करोड़ लोग हैं तो वो कृषि श्रमिक हैं। और खेती जो है तो लाभकारी इसीलिए है कि अगर एक हेक्टेयर, इन्होंने एक व्यू रखा है कि क्यों अलाभकारी है, तो जैसे कि यदि एक हेक्टेयर लगभग यदि देखा जाए कि एक हेक्टेयर जो खेती है उसमें गेहूं की जो फसल है उसकी कटाई, थ्रेशिंग करा के अनाज यदि पूरी तरह से उसको समय के ढंग से देखा जाए तो पूरा जो उसका खर्चा आता है तो लगभग ज़्यादा ज़्यादा आता है कंपेयर देन कि हार्वेस्टर से ये काम कर दिया जाए। तो ये है कि यदि मशीनीकरण इससे इसमें से जो मशीनों को इन्वॉल्व कर लिया जाए तो उससे कम समय में ज़्यादा तीव्रता के साथ काम हो जाएगा और उसकी प्रोडक्टिविटी भी ज़्यादा होगी, है ना। तो यहाँ पर जो है तो उन्होंने बताया कि ये काम जो है तो यदि हम हार्वेस्टर से करते हैं तो उसमें से चार हज़ार रुपये लगते हैं और वो काम तीन घंटे में हो जाएगा। लेकिन यदि इसी चीज़ को फसल की कटाई है, थ्रेशिंग या अन्य काम को पूरी तरह से यदि लिया जाए तो यदि मजदूरों को भी लगा लिया जाए इसमें, तब लगभग इसी काम को पूरा करने में लगभग चार गुने से ज़्यादा इसका एक्सपेंडिचर भी बढ़ेगा, खर्च भी ज़्यादा आएगा और उस दिन भी ज़्यादा लगेंगे इसमें, है ना। तो जो है तो अभी हाल ही में जो कृषि मंत्रालय है तो उसकी एक अर्थ एवं सांख्यिकी निदेशालय की जो ताज़ा रिपोर्ट है उसके अनुसार भी जो है तो कपास की जो खेती है उसमें मजदूरी जो है तो कुल उत्पादन व्यय का लगभग सत्तर परसेंट होती है मजदूरी, ना।
तो जो कि एक प्रकार से बहुत ही बड़ी एक समस्या को ही संकेत करती है कि जब इतनी ज़्यादा मजदूरी है तो फिर किसान के उत्पादन का उसको फ़ायदा कैसे मिलेगा, क्या मिलेगा, है ना। और तीसरी चुनौती यहाँ पर तीसरी दिक्कत ये देखने को मिलती है कि जो किसान हैं उनके खेती के जो तौर तरीके हैं एक प्रकार से पारंपरिक तरीका वही ट्रेडिशनल चल रहा है, उसमें कोई वो ज़्यादा मतलब कि तकनीक चीज़ों को इन्वॉल्व नहीं कर रहे हैं, उसमें ज़्यादा इनोवेटिव चीज़ें नहीं डाल रहे हैं ना। इससे जो तो एक प्रकार से खेती के जो तौर तरीके उसमें बदलाव ना करने के कारण ये एक प्रकार से उदासीनता भी इसके लिए जिम्मेदार बहुत हद तक है, है ना, कि पारंपरिक तरीके से खेती के जैसे कि एक ही फसल को उगाया जा रहा है तो उगाया जा रहा है कंटिन्यू ना, उसमें कोई ज़्यादा अरुचिकर ढंग अरुचिकर ढंग से किया जा रहा है। तो ये भी एक प्रकार से बहुत ही ज़्यादा चुनौती ही है जो कि खेती की प्रोडक्टिविटी को रोकती है। लिहाजा जो है तो इतने खर्च के बाद भी यदि गेहूँ के यदि औसत उत्पादन देखा जाए तो चौंतीस क्विंटल प्रति हेक्टेयर है, यानी कि लगभग लगभग जो है तो तीन करोड़ हेक्टेयर में यदि इसकी खेती हर साल होती है। उसमें से यदि बहुत ही ज़्यादा देखा जाए टॉप लेवल पे भी यदि देखा जाए तो इसका उत्पादन लगभग ten point two zero crore ton का हुआ है, सबसे ज़्यादा मैक्सिमम अब तक हुआ है। लेकिन लेकिन यदि यही दूसरी तरफ यदि देखा गया कि जो चीन और अमेरिका हैं तो इससे उनके पास कम क्षेत्र में भी ज़्यादा उत्पादन कर रहे हैं, कम क्षेत्र उसमें भी वो सत्तर करोड़ टन उत्पादन करते हैं, यानी कि उनकी लागत भी कम आती है और प्रोडक्टिविटी उनका जो उत्पादन है वो भी भारत की तुलना में कहीं ज़्यादा हो रहा है। इसी कारण जो है तो भारत जो है तो उसको जो इन चीज़ों पे कृषि के मामले में भी काफ़ी प्रतिस्पर्धा का सामना करना पड़ रहा है और उनके अनाज हमारे किसानों के अनाजों की अपेक्षा काफ़ी ज़्यादा सस्ते होते हैं, तो निश्चित तौर पे यदि वो ज़्यादा सस्ते हैं तो हमारे जो है तो विश्व बाज़ार में नहीं टिक पाएंगे, उनको कड़ी प्रतिस्पर्धा से गुजरना पड़ेगा, है ना। अब यदि इन्हीं चीज़ों को इसी के जो एक प्रकार से तौर पे जो वर्तमान जो गवर्नमेंट है तो उसकी जो स्कीम है तो उससे भी यहाँ पर राइटर ने उनको कोरिलेट करने की मतलब वो किया कि क्यों इनके विकल्प के तौर पर कैसे स्कीमों को पेश किया गया है। अब जैसे कि उन्होंने यहाँ पास खेती का जैसे पूर्ण मशीनीकरण करते हुए उन्होंने यहाँ पास गवर्नमेंट की उस पर उस पर ध्यान दिया जाए तो यहाँ पर जो खेती का पूरी तरह से मशीनीकरण करके जो है तो अपनी जो विभिन्न प्रकार की योजनाएं हैं जैसे स्किल इंडिया है, मेक इन इंडिया है, तो इन चीज़ों पे या मुद्रा योजना भी इंक्लूड यदि कर लिया, छोटे उद्योग हैं, इनकी ये जो विभिन्न प्रकार की योजना है इसके पीछे कारण ये हो सकता है कि जो खेती को पूरी तरह से तो वैसे मशीनीकरण करके जो इसमें से मजदूर और ग्रामीण युवा हैं तो इनको जो है तो खेती से हटा करके गैर खेती रोज़गार में इनको लगा देना, ठीक है, ये पर्पज़ है ताकि जो ग्रामीण भारत है और कृषि है उस पर जो है तो दबाव कम हो रहे, ठीक है। तो इससे जो है तो प्रोडक्टिविटी भी ज़्यादा रहेगी और जो हमारे यहाँ एक प्रकार से छद्म बेरोजगारी भी बेरोजगारी का भी संकट देखने को मिलता है खेती के उसमें, तो इस समस्या से भी बहुत ही ज़्यादा प्रकार से बहुत अच्छे तरीके से निपटा जा सकता है यदि इन चीज़ों पे ज़्यादा ध्यान दिया जाए तो।
ठीक है। तो ये एक प्रकार से स्कीमें जो होती इनका एक ये भी डायमेंशन है। और जो योजना योजनाएँ हैं ताकि जो उद्यमी हैं, उन उद्यमी हैं तो उनको एक प्रकार से ड्राइवर फिटर टर्नर नहीं बल्कि कंप्यूटर के भी एक प्रकार से एवरेज ज्ञान दे दिया जाए ताकि वो जो है तो एक प्रकार से उनको अच्छे काम मिल सकें, आसानी से काम मिल सकें। और भी यदि अन्य चीज़ों पे भी ध्यान दे ध्यान दिया जाए, जैसे विश्व स्तर पर यदि हम दुग्ध उत्पादन की बात करें तो दुग्ध उत्पादन में भारत आज विश्व में टॉप लेवल पे है, नंबर एक पे है, सबसे ज़्यादा भारत उत्पादन कर रहा है। लेकिन आज इस उद्योग की भी जो है तो कुल आय जो है साढ़े छः लाख करोड़ रुपए है, ठीक है, यानी कि जो गेहूं और चावल के कुल उत्पादन के मूल्य से भी ज़्यादा है। यदि इसी तरह यदि मछली मछली उत्पादन की बात की जाए तो उसका भी जो व्यापार है वैसे भी एक लाख करोड़ रुपए का है भारत कर रहा है, ठीक है। यानी अगर किसान खेती के साथ दूध व्यापार और मत्स्य पालन में भी यदि लग जाए तो उसकी आय निश्चित तौर पे दोगुनी हो जाएगी, जो कि हमारी वर्तमान सरकार की भी 2022 तक किसानों की आय दोगुनी करने का लक्ष्य है। तो उस दिशा में भी काफ़ी मतलब कि एक सकारात्मक कदम ये हो सकता है और हम उस लक्ष्य को पाने में एक प्रकार से आसानी यहाँ पर हो सकती है। लेकिन यहाँ पर भी समस्या उसी तरह देखने को मिल रही है कि जैसे हम भले ही दुग्ध उत्पादन में मतलब कि विश्व स्तर पर टॉप लेवल पे पहुँच चुके हैं, लेकिन यहाँ पर समस्या फिर से प्रोडक्टिविटी की ही देखने को मिल रही है कि जैसे दुग्ध व्यापार है, ठीक है, तो उसका जो है तो सात से बारह परसेंट जो है तो विकास दर विकास दर जो है तो मतलब कि तीव्रता के साथ बढ़ रहा है, हर साल बढ़ रहा है, ठीक है। लेकिन जो भारत के जो मवेशी हैं तो उनमें जो है तो अठारह सौ पाँच लीटर दूध प्रतिवर्ष देते हैं वो, जबकि जो अंतर्राष्ट्रीय एवरेज देखा जाए तो वो है तेईस सौ दस लीटर, ठीक है, प्रतिवर्ष, जबकि भारत का कितना है अठारह सौ पाँच लीटर प्रतिवर्ष। तो ये जो प्रोडक्टिविटी का यहाँ भी प्रतिस्पर्धा का ही प्रतिस्पर्धा की बात है। और भी यदि इजराइल वगैरह की देशों की बात देख गाय वगैरह से तुलना की जाए तो उनकी तो एक प्रकार से सात गुना अधिक दूध देती है उनकी गाय, यानी कि ये नस्ल गाय की जो है तो नस्ल वगैरह का भी सवाल कि यहाँ पर जो है तो उनकी मतलब काफ़ी ज़्यादा प्रोडक्टिविटी है। तो जो तीसरा जो है कि दूध के व्यापार अभी भी जो है तो संगठित क्षेत्र में कम होने के कारण जो है तो ये भी एक प्रकार से चुनौती है कि जो संगठित क्षेत्र में ये नहीं है तो जो तो काफ़ी ज़्यादा दूध जो है तो बर्बाद हो जाता है, तो सही दिशा पे इसका प्रयोग नहीं हो पाता है। वहीं जो अमेरिका और न्यूजीलैंड या बड़े जो अमेरिका न्यूजीलैंड है ये जो है तो क्या करते हैं कि बहुत ज़्यादा मात्रा पे एक प्रकार से पाउडर दूध बना करके जो है तो विश्व बाज़ार पे एक प्रकार से इसका जो रेट ही डाउन कर देते हैं, है ना, बाज़ार को ही बिगाड़ देते हैं और अपने मन के हिसाब से जो तो इसके मतलब कि रेट डिसाइड कर देते हैं। तो जो भारत में जो चार करोड़ गाय लगभग सेवन पॉइंट सिक्स करोड़ टन दूध हर साल देती हैं, जबकि जो अमेरिका की तुलना की जाए इसी में तो उनकी दो करोड़ गायें हैं जो कि सोलह करोड़ टन दूध देती हैं सालाना, यानी कि इसमें से यानी प्रोडक्टिविटी के मामले में कितना ज़्यादा है, आगे हैं वो। तो ये उत्पादकता की समस्या है तो यहाँ पास भी है, तो इसके लिए समाधान के तौर पे जो है तो नस्ल सुधार जो है और जो विभिन्न प्रकार के पशुओं में बीमारियाँ वगैरह होती हैं उनसे मुक्त करके इस चीज़ इस चीज़ से निजात पाया जा सकता है। हालांकि अभी सरकार ने इस दिशा में कदम भी उठाए हैं, जो अभी योजनाएं भी लॉन्च की हैं, है ना, कि जो खुरपका वगैरह जो भी रोग थे तो उससे भी सरकार की इनिशिएटिव भी काफ़ी अच्छे लिए गए हैं टीके वगैरह के लिए, तो इस दिशा में भी एक सकारात्मक कदम हो सकता है। और वहीं यहाँ पर जो है तो जैसे हमारे जो वैज्ञानिक वगैरह नए नए अनुसंधान या शोध कर रहे हैं तो उस उन चीज़ों को जो है तो ज़मीनी स्तर पर एक प्रकार से क्रियान्वित करने के भी जो राज्य अभिकरणों को भी एक प्रकार से दायित्व होता है, तो इस दिशा में काम करना चाहिए। जैसे अभी हाल ही में जो तो गन्ने की एक नई किस्म जो है C O zero two thirty eight, ये यूपीएससी के प्रीलिम्स पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट हो सकता है कि ये जो है तो हमारे भारतीय कृषि अनुसंधान परिषद के जो की ही रिसर्च से मतलब कि काफ़ी अच्छी गन्ने की किस्म है, है ना। तो ये डॉक्टर बख्शी राम ने इसको डेवलप किया, तो जो कि उत्तर प्रदेश के गन्ना किसानों और चीनी मिलों के लिए एक प्रकार से जीवनदायिनी बन सकती है, काफ़ी ज़्यादा मतलब अच्छा वो हो सकता है उत्पादकता। तो इन चीज़ों को ध्यान पे यदि रख दिया जाए तो निश्चित तौर पे जो है तो एक बेहतर तरीके से किसानों की आय को भी दोगुनी करने में काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी और साथ ही साथ हमारी कृषि का स्तर भी काफ़ी अच्छा सुधर सकता है। चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल पे। आर्टिकल है वैश्विक भूमिका में भारत। ये भी हाल ही में जो चौहत्तरवें अधिवेशन हुआ था संयुक्त राष्ट्र महासभा में, तो उसमें जो है तो ये आर्टिकल जो वहाँ पर हमारे प्रधानमंत्री जी का स्पीच है तो उससे रिलेटेड कि जो भारत का उन्होंने अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर व्यू रखा है तो उसी को ये आर्टिकल पूरी तरह से मतलब कि फोकस करता है। हालांकि फ्रेंड आप लोगों को भी निश्चित तौर पे इस जो वहाँ पास यूएन में मोदी जी की स्पीच थी तो उसको निश्चित तौर पे सुनना चाहिए, क्योंकि वहाँ पास से आपको एक प्रकार से वैश्विक स्तर पर जो भारत का दृष्टिकोण है ना, भारत के जो व्यू हैं तो वो निश्चित तौर पे आपको जानने में मिलेंगे, काफ़ी हेल्पफुल वो स्पीच आप लोगों को होगा। तो निश्चित तौर पे यूपीएससी के एस्पिरेंट के हिसाब से आपको सुनना ही सुनना चाहिए ना। तो वहाँ पर से उसी चीज़ के बारे में यहाँ पर इसमें एक्सप्लेन की गई कि जैसे कैसे उन्होंने एक प्रकार से तटस्थ रह करके बिना बिना कश्मीर मुद्दे को उठा करके, बिना पाकिस्तान का नाम लिए किस प्रकार से आतंकवाद को उन्होंने सधे सद, बेहतर तरीके से उस चीज़ को वैश्विक मुद्दा बना करके उस चीज़ को पॉइंट ऑफ पॉइंट वो किया है ना। और आतंकवाद को एक प्रकार से काफ़ी ज़्यादा उसके लिए वैश्विक एकजुटता की भी बात की उन्होंने, है ना। और इसमें काफ़ी गंभीरता के साथ जो है तो विश्व समुदाय को उसको एक प्रकार से जो एकत्रित होने की भी बात इसमें की, जो कि एक प्रकार से मानवता के साथ भी मतलब कि बहुत ज़्यादा एक प्रकार से चुनौती खड़ा कर रहा है ना आतंकवाद। तो और इनकी जो उन्होंने इस चीज़ का भी स्पष्टीकरण किया कि जो ये आतंकवाद जैसे जो समस्याएं हैं तो वो एक प्रकार से मानवता के साथ साथ उन सिद्धांतों के लिए भी चुनौती बन गई हैं आज, जिनकी रक्षा के लिए जो तो संयुक्त राष्ट्र का गठन भी हुआ है, है ना। तो वहीं जो उन्होंने दूसरी और बड़ी चुनौती के बारे में जैसे कि ग्लोबल वार्मिंग से रिलेटेड है, पर्यावरण की जो समस्याएं हैं और उससे रिलेटेड जो प्राकृतिक आपदाएं दिन प्रतिदिन आती रहती हैं, तो उससे भी निपटने को उन्होंने काफ़ी अच्छे सुझाव भी दिए हैं और वैश्विक स्तर पर एक एक प्रकार से मिल करके सहयोगात्मक ढंग से एक रूपरेखा भी उन्होंने यहाँ पर खींचने का प्रयास किया है। जिस प्रकार से उन्होंने अभी जो कॉप ट्वेंटी वन पे पेरिस समझौते के, पेरिस उस पे जो क्लाइमेट चेंज होता है उसी समय जो है तो अपना इंटरनेशनल सोलर अलायंस जो फ्रांस के था साथ मिलकर के भारत का काफ़ी बेहतर इनिशिएटिव था रिन्यूएबल एनर्जी के दिशा में, है ना। तो जो काफ़ी मतलब कि ये विश्व स्तर पे इसकी काफ़ी सराहना भी हुई थी। उसी दिशा पे ये जो तो यहाँ पर से एक डिज़ास्टर से रिलेटेड भी यहाँ पर से उन्होंने काफ़ी बेहतर भारत का व्यू रखा। और उसी के साथ ही जैसे कि उन्होंने अभी अपनी विभिन्न मतलब कि जो देश में अच्छी अच्छी योजनाएं हैं उनके भी जो तो सकारात्मक परिणाम जिस प्रकार से निकले हैं जन आंदोलन से रिलेटेड, तो उनको भी उन्होंने एक प्रकार से रेखांकित किया है। साथ ही भारत की जो तो निर्धनता से रिलेटेड जो भारत जिन समस्याओं से गुजर रहा है उनमें काफ़ी जो कोशिश की जा रही है तो उसके बारे में उन्होंने काफ़ी अच्छा व्यू रखा है। और साथ ही उन्होंने इस बात को भी स्पष्ट किया कि जैसे भारत जो है तो हमेशा ही विश्व शांति का पक्षधर रहा है और वो जो है तो एक प्रकार से विश्व में शांति और सद्भाव की ही जरूरत पर हरदम जोर देता रहता है, और जो कि जिसने दुनिया को युद्ध नहीं बुद्ध दिया है, इस तरह से उन्होंने मतलब कि काफ़ी अच्छा भारत का डायमेंशन रखा है वैश्विक स्तर पर शांति के दृष्टिकोण से। तो इस आर्टिकल पे इतने ही, चलते हैं हम नेक्स्ट आर्टिकल पे। ये आर्टिकल है अपना निर्यात और विदेशी बाजार से रिलेटेड है, जो कि वर्तमान में जो आज भारत आर्थिक मंदी के दौर से गुजर रहा है, तो भारत को जो निर्यात में प्रतिस्पर्धाओं का सामना करने को मिल रहा मिल रहा है, तो उस उन चीज़ों को यहाँ पर इस आर्टिकल में उभारा गया है कि जैसे घरेलू मांग में जो कमी आ रही है, है ना, तो जो कमी आती है तो उससे जो प्रतिस्पर्धी अर्थव्यवस्थाएं हैं तो निश्चित तौर पर निर्यात बाज़ारों की ओर रुख करती हैं। कमी आएगी तो निश्चित तौर पर जब हम अपने निर्यात को बढ़ाएंगे तो जो है तो हमारा मतलब को जो मंदी का ढांचा है तो निश्चित तौर पे वो टूटेगा, है ना। तो वहीं जो तेज गति से विकास करने वाला हर देश है तो निश्चित तौर पे वो निर्यात को ही ज़्यादा फोकस करता है, तभी वो सफल एक प्रकार से सफल निर्यातक होता है, है ना, तभी तेज गति से विकास किया जा सकता है। तो देश में जो मंदी की दौर है तो जो और साथ ही यहाँ पर जो हमारी भारत की जो निर्यात भी काफ़ी ज़्यादा एक प्रकार से बहुत ही ज़्यादा ज़्यादा सकारात्मक उसमें परिणाम देखने को नहीं मिल रहे हैं, निर्यात भी काफ़ी ज़्यादा कमज़ोर है। तो जीडीपी के संदर्भ में यदि देखा जाए तो निर्यात में काफ़ी गिरावट देखने को मिली है ना। तो इसमें जो है तो भारत की इस मंदी से संबंधित जो बातें हैं तो बातचीत, आयात प्रतिस्थापन, आयात का प्रतिस्थापन यानी कि जो आयात है तो उसमें या तो इम्पोर्ट ड्यूटी को बढ़ा दिया जाए या कि उसको कम कर दिया जाए, आयात को कम से कम करने की बातें हो रही हैं या कि शुल्क दर में इजाफा, इससे संबंधित जो है तो इसी पे मतलब कि पूरी निर्यात को फोकस करने की बातें हो रही हैं ना। जहाँ से कुछ जैसे कि वैश्विक स्तर पर भी जो कारोबार काफ़ी ज़्यादा मंदा मतलब कि स्लो है, तो लेकिन हमारे जो देश की बात की जाए तो यहाँ पर जो है तो जो हमारा वस्त्र व्यापार है जिसमें से हमारी जो है जो देश की जो है तो बहुत मतलब कि सेकंड नंबर की सब सर्वाधिक जो आबादी है इसमें रोज़गार प्राप्त करती है वस्त्र व्यापार में। तो ये जो वस्त्र व्यापार है तो इसकी भी स्थिति एक प्रकार से स्थिर सी बनी हुई है। जबकि यदि देखा जाए कि वहीं वियतनाम है, इंडोनेशिया है, कंबोडिया है, तो उसमें जो है तो तीव्रता के साथ निर्यात वृद्धि देखने को मिल रही है। बांग्लादेश में भी जो है तो भारत, बांग्लादेश भी आज भारत से बहुत आगे, बहुत ज़्यादा निर्यात कर रहा है इस दिशा पे। तो इसकी समस्या वजह क्या है? वजह ये है कि जैसे अभी ये जो ये देश जो है तो चीन की जो कमी है तो उसको पूरी कर रहे हैं। जैसे कि चीन अभी हर महीने क्या करता था कि बीस अरब डॉलर का वस्त्र निर्यात करता था, ठीक है। लेकिन जो अब उसका जो है तो ये निर्यात है तो अब घट करके बारह अरब डॉलर हो गया है। अब जब बारह अरब डॉलर हो गया तो जो स्पेस बचा है बाकी का आठ अरब डॉलर के, तो इसकी जो कमी है तो यही जो है तो ईस्टर्न एशिया के जो देश हैं तो इस कमी को पूरा कर रहे हैं, बांग्लादेश को इंक्लूड करके देखा जाए तो। तो भारत जो है तो इसका, भारत भी मतलब कि इसका एक बहुत ही नाम मात्र का ही भागीदारी निभा रहा है, जिसमें मतलब कि भारत की महत्वपूर्ण भूमिका होनी चाहिए थी ना। तो बांग्लादेश का जो निर्यात है भारत के निर्यात का लगभग साठ फीसदी हुआ करता था यदि पहले की बात की जाए तो। लेकिन आज स्थिति क्या है कि एक प्रकार से भारत का जो निर्यात मतलब कि बांग्लादेश का निर्यात है तो वो आज जस्ट भारत के निर्यात का लगभग डबल हो चुका है। तो ये भी एक प्रकार से देख सकते हैं कि भारत निर्यात में कितना पिछड़ता जा रहा है ना। और वियतनाम भी काफ़ी आगे इस मामले में भारत से है। लेकिन विडंबना यह है कि जैसे बांग्लादेश है तो कपास, धागा और कपड़ा भारत से आयात करता है और वस्त्र जो है तो जो वस्त्र निर्यात है वो व्यापार घाटे को कम करता है। यदि इसमें देखा जाए कि वस्त्र निर्यात के जो इम्पोर्टेंस एडवांटेज कैसे देखे जा सकते हैं, जो वस्त्र निर्यात है तो व्यापार घाटे को कम करता है, साथ ही जो तो विभिन्न प्रकार की जो समस्याएं हैं उसको भी सॉर्ट आउट करता है। कोई भी यदि अन्य बड़ा उद्योग यदि देखा जाए तो उसकी तुलना में ये जो है तो इसमें सबसे ज़्यादा मतलब कि उसमें ज़्यादा रोज़गार दिया जाता है, रोज़गार के ज़्यादा बढ़ावा देता है। वहीं वाहन या इंजीनियरिंग या इंजीनियरिंग की तुलना में देखा जाए तो ये जो है तो दस गुना तक और रसायन तथा पेट्रोकेमिकल क्षेत्र की तुलना में देखा जाए तो सौ गुना तक ये जो है तो अधिक रोज़गार प्रदान करता है रोज़गार के मामले में। वहीं इस उद्योग की जो बिक्री का जो है तो काफ़ी हिस्सा जो है तो वेतन भत्तों में जाता है, जो कि घरेलू खपत की मांग को भी बढ़ावा देता है, क्योंकि ये भी ज़्यादा ज़रूरी है, है ना, जिससे जो तो एक प्रकार से मांग भी बनी रहती है। तो इस क्षेत्र के जो अधिकांश जो हमारा जो वस्त्र उद्योग है तो इसमें ज़्यादातर जो है तो महिलाएँ ही इसमें वो होती हैं, इन्वॉल्व होती हैं। तो जिनकी जो श्रम शक्ति है उसमें एक प्रकार से कम भागीदारी भी जो है तो वो कम होती जा रही है, जो कि एक प्रकार से बहुत ही ज़्यादा चिंता का विषय है ना। और वहीं क्योंकि जो कपड़ा है और वस्त्र क्षेत्र है वो पहले से ही जो कुल विनिर्माण रोज़गार के एक तिहाई के बराबर था, इसलिए जो वस्त्र निर्यात है उसको बढ़ावा देने में से विनिर्माण को बहुत ज़्यादा गति मिल सकती है। तो इस इसलिए इस दिशा में तो बहुत ही ज़्यादा मतलब कि ध्यान देने की ज़रूरत है।
हालांकि अभी अवसर भारत के पास हैं, ऐसा नहीं है, लेकिन कुछ चुनौतियाँ भी हैं। जैसे कि यदि अवसर के दृष्टिकोण से देखा जाए कि चीन जो है तो उसके निर्यातकों को जैसे अमेरिकी शुल्क वृद्धि है ना, इसके उसे मतलब खतरे के अलावा जो है तो बढ़ती लागत और घटते मार्जिन से जूझना पड़ रहा है। चीन अभी इस चुनौती से जूझ रहा है इस दिशा में। तो भारत की जो सबसे बड़ी दिक्कत ये है कि जो उसमें एक प्रकार से अनुकूल परिस्थितियों परिस्थितियाँ नहीं हैं भारत के उसमें। जैसे कि बांग्लादेश जो बांग्लादेश को है तो बहुत ज़्यादा मतलब एक प्रकार से रियायतें ज़्यादा मिली हुई हैं। जैसे बहुत ही कम विकसित देश है तो उसे जो है तो यूरोप और कनाडा या जापान के बाज़ारों में जो है तो शुल्क मुक्त व्यापार पहुंच हासिल है उसे। वहीं वियतनाम और श्रीलंका को भी देखा जाए तो उनमें भी मुक्त व्यापार समझौते के तहत जो है तो यूरोप में पूरी तरह से उनको पहुँच प्राप्त है। और यूरोप में तो यदि बांग्लादेश की जो शुल्क मुक्त पहुँच लगभग 2024 तक वो समाप्त हो जाएगी। लेकिन यदि ये बहुत ज़्यादा कम मार्जिन वाले कारोबार में भी एक प्रकार से भारत को जो है तो भारत में जो शुल्क दर है उसमें दस फीसदी की बाधा से एक प्रकार से दिक्कत का ही सामना करना पड़ रहा है। भारत ने हालांकि यूरोपीय संघ के साथ व्यापार को संतुलित किया है, लेकिन जापानी जो कार कंपनी है तो उनकी भी लॉबिंग के चलते जो है तो भारत जो है तो मुक्त व्यापार समझौता नहीं कर पाया। यदि वहाँ पास भी हो जाता तो मतलब एक प्रकार से भारत के लिए काफ़ी ज़्यादा राहत की बात होती ना। तो वहाँ पास भी थोड़ा इस इन मामलों में सफलता नहीं, पर्याप्त अनुकूल सफलता नहीं मिली। वहीं जो सरकार जो है हालांकि प्रयास भी काफ़ी कुछ सरकार ने अच्छे किए हैं, जैसे कि श्रम कानूनों में कुछ सुधार की बातें भी हुई है ना, उसमें बदलाव किए। वहीं भविष्य निधि खातों में जो योगदान के जरिए भी उसने बांग्लादेश के साथ वेतन वेतन के अंतर को कम किया है। वहीं जो नई विनिर्माण इकाई है अभी हाल ही में जो है तो सत्तर सत्रह परसेंट जो कारपोरेट टैक्स वगैरह उसमें भी कम करके एक प्रकार से काफ़ी अच्छे इनिशिएटिव लेने का प्रयास किया है, ताकि ज़्यादा से ज़्यादा निवेश को आकर्षित किया जा सके। तो ये जो लेकिन जो निर्यातक हैं तो उनको कमज़ोर बुनियादी सुविधा है ना, और बंदरगाहों पर ज़्यादा समय लग जाता है, टाइम ज़्यादा वेस्ट होता है। तो इन समस्याओं की जो चुनौतियाँ हैं तो इनसे भी इन पे भी विशेष ध्यान देने की ज़रूरत है, ताकि जो हमारा निर्यात है तो उसमें भी तीव्रता आ सके, क्योंकि ये चीज़ें हैं काफ़ी हमारे निर्यात को प्रभावित करती हैं, है ना। तो इंफ्रास्ट्रक्चर रिफॉर्म की भी बहुत ज़्यादा ज़रूरत है ना। और साथ ही साथ जो है तो यहाँ पास राइटर ने भी सजेस्ट किया है कि रुपए के जो अधिमूल्यन से भी सुधार जो है तो किया जा सकता है, कि हमारे रुपए रुपए को भी अधिमूल्यित कर दिया जाए, ठीक है, यानी उसकी वैल्यू कम कर दी जाए, ठीक है, अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर। तो जैसे अभी हाल ही में जैसे कि यदि उन्होंने हमारे वाणिज्य मंत्री ने भी एक इंटरव्यू में कहा था कि जो सस्ता रुपया किस प्रकार से मददगार हो, तो उसके बारे में यहाँ पास राइटर ने यहाँ पास बताया है कि जो जैसे किस प्रकार से ये हेल्पफुल हो सकता है। इसका उदाहरण उन्होंने जैसे 1996 में बताया कि जैसे जब 1996 में रुपए का जब अवमूल्यन किया गया था तो उसके बाद जो है तो व्यापार के आंकड़ों में बहुत ज़्यादा सुधार देखने को मिला था, जबकि उससे आयात भी काफ़ी कम हुआ था और ये स्थिति काफ़ी लंबे समय तक बनी रही। और जो है तो व्यापार घाटा भी हमारा अस्सी फीसदी तक इससे पूरा हुआ था 1996 के अवमूल्यन से। जबकि जो उन्नीस सौ पंचानवे के अवमूल्यन के जो पहले पाँच वर्ष का औसत व्यापार घाटा भी निर्यात का लगभग चालीस फीसदी था, लेकिन अवमूल्यन के बाद इसमें काफ़ी ज़्यादा मतलब कि एक प्रकार से बैलेंस की स्थिति बन गई थी। तो आज उतनी तीव्र गिरावट तो संभव नहीं है, क्योंकि अमेरिका काफ़ी ज़्यादा इस मामले में ये देखा जाए तो बारीकी से जो है तो व्यापार को उस पर देख रहा है कि कौन मुद्रा के अवमूल्यन से संबंधित छेड़खानी मुद्रा को कैसे किया जा रहा है, तो उस पर भी मतलब रिस्ट्रिक्शन लगा रहा है, लेकिन फिर भी इससे निपटने के लिए भी और भी तरीके हो सकते हैं। लेकिन निर्यात वृद्धि जल्द हासिल करने के लिए जो तो रुपए के भी अवमूल्यन के उन्होंने मतलब काफ़ी ज़्यादा बढ़ावा देने की बात की है। तो बस आज के इस आर्टिकल में दोस्तों इतना ही। तो इस वीडियो को आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आपको डेली जो है तो अपडेटेड वीडियो मिलते रहें। बस आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।